ISRO द्वारा 14 जुलाई को लॉन्च किया गया चंद्रयान तीन तेजी से चाँद की ओर बढ़ रहा है। अभी बीते दिन ही ISRO ने यान को चंद्रमा की कक्षा में ऊपर उठाने की पांचवीं चरण की प्रक्रिया भी पूरी की है। इस मिशन पर न सिर्फ भारत के वैज्ञानिकों की नज़र है, बल्कि पूरी दुनिया इस पर टकटकी लगाए देख रही है। हाल ही में चंद्रयान तीन को पोलैंड में पेनोप्टेस चार टेलीस्कोप द्वारा अंतरिक्ष में उड़ते हुए देखा गया है, जिसमें चंद्रयान तीन एक छोटे से डॉट के बराबर दिखाई दे रहा है। चंद्रयान तेजी से आगे बढ़ता देखा जा सकता है। चंद्रयान तीन की चंद्रमा तक की यात्रा के दौरान टेलीस्कोप उसे डॉक्यूमेंट कर रहा है। चंद्रयान की यात्रा में इन्हें महत्वपूर्ण दस्तावेज की तरह भी देखा जा रहा है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO के वैज्ञानिकों ने चंद्रयान तीन को चंद्रमा की कक्षा में ऊपर उठाने की पांचवें चरण की प्रक्रिया मंगलवार को पूरी कर ली, जिसे बड़ी सफलता माना जा रहा है। अब ये यान पृथ्वी की कक्षा से बाहर निकलेगा और एक अगस्त को निर्धारित कार्यक्रम के तहत चंद्रमा की तरफ बढ़ेगा। बता दें कि 14 जुलाई 2023 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से चंद्रयान तीन को लॉन्च किया गया। यह अभी पृथ्वी के चारों ओर एक लाख सत्ताईस हजार छह सौ नौ किलोमीटर बाई दो सौ छत्तीस किलोमीटर की कक्षा में है। ISRO के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने कहा है कि चंद्रयान तीन के 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने की उम्मीद है। मिशन का लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र को छूने के लिए तैयार है। चंद्रयान तीन मिशन ISRO और दुनिया भर के वैज्ञानिकों के लिए महत्वपूर्ण महत्व रखता है। इसमें लूनर ऑर्बिट से पृथ्वी का अध्ययन करने के लिए spectropolarimetry of habitable planet Earth की नामक एक पेलोड शामिल है। मिशन का उद्देश्य चंद्रमा पर पानी समेत कई अन्य चीजों के बारे में जानकारियां जुटाना है। अगर यह मिशन सफल हो जाता है तो भारत अमेरिका, सोवियत संघ और चीन के बाद चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग हासिल करने वाला चौथा देश बन जाएगा।
Seven, six, five, four, three, two, one, zero. Plus five seconds.
Lift off normal. P1 tracking.
Here we have a majestic liftoff of LVM3 M4 rocket carrying India's prestigious Chandrayaan-3 spacecraft.
Auto tracking.
P2 tracking.
प्रज्वलन और सफलतापूर्ण उत्थापन L V M three M four rocket का।